हेलो बच्चों, आप सबका आपके अपने चैनल Govind Math Lectures में एक बार फिर से स्वागत है। तो प्रिय विद्यार्थियों, आज की इस क्लास में हम कक्षा छह और सात गणित विषय की workbook 2023-24 के कार्यपत्रक 54 को हल करना सीखेंगे। बच्चों, कार्यपत्रक 54 में हम संख्याओं की तुलना करना, उन्हें आरोही और अवरोही क्रम में लिखना सीखेंगे। क्या सीखेंगे बच्चों? संख्याओं की तुलना करना कि कौन बड़ी है और कौन छोटी है, साथ ही साथ आरोही क्रम यानी छोटे से बड़े की ओर और अवरोही क्रम यानी बड़े से छोटे की ओर, इसके बारे में सीखेंगे। देखो बच्चों, पहला प्रश्न, पहला प्रश्न दिया गया है, नीचे दी गई संख्याओं के लिए बड़े, छोटे अथवा बराबर में से उपयुक्त चिन्ह लगाइए। देखो बच्चों, प्रश्न संख्या एक, तीन हजार सात सौ पच्चीस और इधर तीन हजार दो सौ उन्यासी। तो बच्चों बड़ा कौन सा है? तो बच्चों तीन हजार जो सात सौ है वो तीन हजार दो सौ की तुलना में बड़ा होता है। आगे बच्चों दूसरा, चार हजार छह सौ बयासी और इधर चार हजार छह सौ अट्ठाईस, तो बच्चों बयासी बड़ा होता है। अगला बच्चों उनचास हजार आठ सौ पैंसठ, इधर बच्चों सैकड़ा कितना है? आठ सौ, इधर सैकड़ा कितना है? उनचास हजार सात सौ, तो बच्चों आठ सौ पैंसठ बड़ा होगा। आगे बच्चों अड़तीस हजार दो सौ उनसाठ और इधर भी अड़तीस हजार दो सौ उनसाठ, तो दोनों बराबर है। अगला बच्चों पांचवा, पिचहत्तर हजार आठ सौ छह और इधर कितना है? अठहत्तर हजार, तो बच्चों अठहत्तर हजार बड़ा होता है। अगला बच्चों इधर पचास हजार है और इधर इक्यावन हजार है, तो बच्चों इक्यावन हजार बड़ा होता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं बच्चों, प्रश्न संख्या दो, नीचे दी गई संख्याओं को बढ़ते हुए क्रम में लिखिए, यानी आरोही क्रम के अंदर लिखना है छोटे से बड़े की ओर। देखो बच्चों दूसरा प्रश्न, यहाँ पर बच्चों सबसे छोटी संख्या कौन सी है? तो सबसे छोटी संख्या है वो बच्चों है आपकी बाईस हजार आठ सौ और नवासी। कितनी है बच्चों? बाईस हजार आठ सौ और नवासी। ठीक है, उसके बाद बच्चों दूसरी संख्या कौन सी है? बच्चों दूसरी संख्या है बाईस हजार और आठ सौ निन्यानवे। तो ये एक नंबर पे सबसे छोटी, उससे बड़ी बाईस हजार आठ सौ निन्यानवे, तो बच्चों बाईस हजार आठ सौ निन्यानवे। फिर बच्चों इससे बड़ी कौन सी है? तो बच्चों इससे बड़ी है बाईस हजार नौ सौ अट्ठासी। कितनी है बच्चों? बाईस हजार नौ सौ और अट्ठासी। फिर बच्चों उससे बड़ी कौन सी है? बाईस हजार नौ सौ अंठानवे, बाईस हजार नौ सौ और अंठानवे। और अगली सबसे बड़ी है बाईस हजार नौ सौ निन्यानवे। कितनी है बच्चों? बाईस हजार नौ सौ निन्यानवे। अब बच्चों इन्हें हम क्रम में लिख देंगे। तो बच्चों सबसे छोटी बाईस हजार आठ सौ नवासी, इससे बड़ी बच्चों बाईस हजार आठ सौ निन्यानवे, इससे बड़ी बच्चों बाईस हजार फिर नौ सौ अट्ठासी, इससे बड़ी बच्चों बाईस हजार नौ सौ अट्ठानवे और इससे बड़ी बच्चों बाईस हजार नौ सौ निन्यानवे। ठीक है, आगे बढ़ते हैं बच्चों, प्रश्न संख्या तीस।
देखो यहाँ पर बच्चों सबसे छोटी कौन सी है? तो बच्चों यहाँ पर सबसे छोटी हो जाएगी आपकी ये इक्यासी हजार तीन सौ उनतीस। फिर बच्चों इससे बड़ी कौन सी होगी? इक्यासी हजार नौ सौ तेईस। फिर बच्चों बयासी हजार नौ सौ इकतीस। फिर बच्चों तिरासी हजार दो सौ इक्यानवे। और सबसे बड़ी बच्चों कौन सी है? नवासी हजार और दो सौ इकतीस। कौन सी है बच्चों? नवासी हजार दो सौ इकतीस। अब बच्चों क्रम से लिख दो, सबसे छोटी कौन सी है बच्चों? इक्यासी हजार तीन सौ उनतीस। ठीक है, इसके बाद बच्चों इससे बड़ी इक्यासी हजार नौ सौ और तेईस। ठीक है बच्चों, इससे बड़ी बच्चों, इससे बड़ी है बच्चों बयासी हजार नौ सौ और इकतीस। इससे बड़ी तिरासी हजार दो सौ इक्यानवे और सबसे बड़ी बच्चों नवासी हजार दो सौ इकतीस। बच्चों इसे क्रम से लिख दो तो बच्चों इक्यासी हजार तीन सौ उनतीस सबसे छोटी, इससे बड़ी इक्यासी हजार नौ सौ तेईस, फिर बच्चों इससे बड़ी बयासी हजार नौ सौ इकतीस, फिर बच्चों इससे बड़ी तिरासी हजार दो सौ इक्यानवे और बच्चों इससे बड़ी हो जाएगी नवासी हजार दो सौ इकतीस। आगे बच्चों चौथा प्रश्न इसी का, बच्चों सबसे छोटी कौन सी है? चौवन हजार पैंसठ। उससे बड़ी कौन सी है बच्चों? उसके बाद है चौवन हजार और तीन सौ नौ। उसके बाद बच्चों चौवन हजार तीन सौ छब्बीस। उसके बाद बच्चों चौवन हजार तीन सौ अड़तालीस और फिर बड़ी सबसे बड़ी है चौवन हजार और तीन सौ बहत्तर। ठीक है, तो सबसे पहले ऐसे लिख दो क्रम से कोमा लगा के, चौवन हजार पैंसठ सबसे छोटी, उसके बाद चौवन हजार तीन सौ नौ, उसके बाद चौवन हजार तीन सौ छब्बीस, उसके बाद चौवन हजार तीन सौ अड़तालीस और उसके बाद चौवन हजार तीन सौ बहत्तर। तो देखो बच्चों इसको लिख दो क्रम से, चौवन हजार और पैंसठ सबसे छोटी, इससे बड़ी चौवन हजार तीन सौ नौ, इससे बड़ी चौवन हजार तीन सौ छब्बीस, इससे बड़ी चौवन हजार तीन सौ अड़तालीस और बच्चों सबसे बड़ी है चौवन हजार तीन सौ और बहत्तर। ठीक है, आगे बढ़ते हैं बच्चों। अगला है आपका प्रश्न संख्या तीन, नीचे दी गई संख्याओं को घटते हुए क्रम में, यानी बच्चों हमें कौन से क्रम में लिखनी है? अवरोही क्रम के अंदर लिखनी है। देखो बच्चों दूसरा प्रश्न, इसमें बच्चों सबसे छोटी कौन सी है बच्चों? तो सबसे छोटी बच्चों हमें किसमें लिखना है? घटते क्रम में। घटते क्रम का मतलब है सबसे पहले बड़ी और उसके बाद छोटी। तो यहाँ पर देखो सबसे बड़ी देखो पहले, तो बच्चों सबसे बड़ी यहाँ पर कौन सी है? पिचानवे हजार छह सौ छियासठ। कितनी है बच्चों? पिचानवे हजार छह सौ छियासठ। फिर बच्चों क्या लिखना है बच्चों? घटते क्रम में, ठीक है। तो फिर बच्चों सबसे बड़ी पिचानवे हजार छह सौ छियासठ, उसके बाद बच्चों कौन सी है? उसके बाद इससे छोटी है अड़सठ हजार सात सौ बत्तीस, कितनी है? अड़सठ हजार सात सौ बत्तीस। उससे छोटी बच्चों कौन सी है? उससे बच्चे छोटी है चौवन हजार नौ सौ बयालीस।
उससे छोटी बच्चों चौवन हजार और आपका तीन सौ बीस, और उससे छोटी बच्चों क्या है? उससे छोटी है छब्बीस हजार चार सौ बत्तीस। ठीक है, अब बच्चों हमें क्या लिखना है? हमें चिन्ह का उपयोग करके लिखनी है। तो बच्चों सबसे बड़ी पिचानवे हजार छह सौ छियासठ सबसे बड़ी, इससे छोटी अड़सठ हजार सात सौ बत्तीस, इससे छोटी चौवन हजार नौ सौ बयालीस, इससे छोटी चौवन हजार तीन सौ बीस और इससे छोटी बच्चों छब्बीस हजार चार सौ बत्तीस। ठीक है, अगला है बच्चों तीसरा प्रश्न। इसमें बच्चों देखो सबसे बड़ी कौन सी है? छिहत्तर हजार पांच सौ बत्तीस, उससे छोटी बच्चों कौन सी है? पिचहत्तर हजार दो सौ इकतीस, उससे छोटी बच्चों कौन सी है? उससे छोटी हो जाएगी अड़सठ हजार नौ सौ अट्ठाईस, उससे छोटी उनसाठ हजार दो और सबसे छोटी तीस हजार अट्ठाईस। तो बच्चों लिख लो पहले क्रम में छिहत्तर हजार पांच सौ बत्तीस सबसे बड़ी, फिर बच्चों पिचहत्तर हजार दो सौ इकतीस उससे छोटी, उससे छोटी बच्चों अड़सठ हजार नौ सौ अट्ठाईस, उससे छोटी बच्चों उनसाठ हजार और दो और सबसे छोटी बच्चों तीस हजार और अट्ठाईस। ठीक है, अब बच्चों निशान लगा दो, छिहत्तर हजार पांच सौ बत्तीस सबसे बड़ी, उससे छोटी पिचहत्तर हजार दो सौ इकतीस, उससे छोटी अड़सठ हजार नौ सौ अट्ठाईस, उससे छोटी उनसाठ हजार दो और सबसे छोटी बच्चों तीस हजार और अट्ठाईस। अगला बच्चों प्रश्न संख्या चार, सबसे बड़ी कौन सी है बच्चों? अठानवे हजार पांच सौ बहत्तर। ठीक है, उसके बाद बच्चों कौन सी है? छिहत्तर हजार पांच सौ बत्तीस, उससे छोटी बच्चों छिहत्तर हजार दो सौ अड़सठ, उसके बाद पैंसठ हजार तीन सौ इक्कीस और उसके बाद चौवालीस हजार आठ सौ तेईस। तो देखो बच्चों सबसे बड़ी कौन सी है? अठानवे हजार पांच सौ बहत्तर। ठीक है, उसके बाद पैंसठ हजार सॉरी छिहत्तर हजार पांच सौ बत्तीस, कौन सी बच्चों? छिहत्तर हजार पांच सौ बत्तीस, छिहत्तर हजार पांच सौ बत्तीस, उससे छोटी बच्चों छिहत्तर हजार दो सौ अड़सठ, फिर बच्चों पैंसठ हजार तीन सौ इक्कीस और सबसे छोटी बच्चों कौन सी है? चौवालीस हजार आठ सौ तेईस। अब बच्चों क्रम से जमा दो तो बच्चों सबसे बड़ी अट्ठानवे हजार पांच सौ बहत्तर, इससे छोटी बच्चों छिहत्तर हजार पांच सौ बत्तीस, इससे छोटी बच्चों छिहत्तर हजार दो सौ अड़सठ, इससे छोटी बच्चों पैंसठ हजार तीन सौ इक्कीस और इससे छोटी बच्चों चौवालीस हजार आठ सौ और तेईस। ठीक है बच्चों, तो इस तरह हमने आपके कार्यपत्रक 54 के सभी प्रश्नों के उत्तर बहुत अच्छे से जान लिए हैं। उम्मीद करता हूं सभी प्रश्नों के उत्तर आपको अच्छे समझ में आए होंगे। तो क्लास देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। यदि आपको मेरी क्लास और मेहनत पसंद आई है तो बच्चों लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।